हरदम शुक्रिया करता मेरी सांस यहोवा है।
आत्मिक वरदान मैं स्वर्ग से मिट्टी के बर्तन के अंदर डालूँगा। मिट्टी का बर्तन कौन है? मनुष्य। आत्मिक वरदान क्या है? परमेश्वर की ओर से डिवाइन जो गिफ्ट है, आज से वो मांगना परमेश्वर से शुरू करें। प्रभु मुझे विवेक का आत्मा दे, ज्ञान का आत्मा दे, समझ का आत्मा दे, तेरे विजन्स मुझे दे परमेश्वर, दूसरों के स्वप्न मुझे जानने का अभिषेक दे, मैं अपनी मिनिस्ट्री में कुछ कर सकूं परमेश्वर, ऐसा अभिषेक मुझे दे। जब आप परमेश्वर के कामों के लिए उपवास रखते हैं और परमेश्वर के नज़दीक जाते हैं तो पिता ये देखकर खुश होता है कि ये आत्मिक चीज़ें मुझसे मांग रहे हैं, तो क्यों ना मैं शारीरिक वस्तुएं भी इनके जीवन में स्वर्ग से रिलीज करूं yeshu mashih के नाम में। एक समय में जब सुलेमान से परमेश्वर ने पूछा, उसने उपवास की और बोला कि परमेश्वर पूछता है बता बेटे तुझे क्या चाहिए। उसने बोला परमेश्वर मुझे बुद्धि और समझ का आत्मा दे, ताकि जब मैं इस राजा की, जो किंग की चेयर पे बैठा हूँ, जो राजा की पदवी पर मैं बैठा हूँ, परमेश्वर मुझे समझ का आत्मा दे, ताकि जो मैं न्याय करूँ, जो मैं जस्टिस करूँ, जो मैं लोगों की लाइफ में प्रॉब्लम्स हैं, जो लोग मेरे सामने शिकायतें लेकर आए, तो उसका न्याय परमेश्वर मैं बुद्धि से कर सकूँ। कई बार हमारी आंखों के सामने ऐसी बातें आ जाती हैं जिसे हम देखकर और सुनकर हमें लगता है वही सही है, लेकिन परमेश्वर कहता है मेरी ओर देख, मुझसे मांग समझ और ज्ञान, फिर मैं तुझे बताऊंगा क्या सही है और क्या गलत है। हालेलुया। और यही बात है कि जैसे यहूदा इस्करियोती yeshu mashih के साथ रहता था और वो सोचता था कि yeshu को कुछ पता नहीं है, लेकिन yeshu को सब कुछ पता था कि वो क्या करता है, लेकिन वो दया करने वाला है, हमेशा माफ करने वाला है कि एक समय आएगा ये सुधर जाएगा, सुधर जाएगा। आज परमेश्वर भी हमें समय देता है, अगर हम गलती गुनाह करते हैं, अपने मार्गों से नहीं फिरते, वो फिर भी क्षमा करता है, बार बार क्षमा करता है। एक समय में सुधर जाएगा मेरा बेटा, सुधर जाएगा मेरा बेटा। अगर हम नहीं सुधरते तो हम खुद उस गलती के जिम्मेवार होते हैं और हमारी लाइफ में प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं। तब हम परमेश्वर के ऊपर इल्ज़ाम नहीं लगा सकते। मैं एक परमेश्वर के एक दास वचन बोल रहे थे, मैं एक दिन वैसे ही जा रही थी ऑफिस में, तो कोई और भी परमेश्वर का विश्वास करने वाला व्यक्ति मेरे ऑफिस में आया, तो उसने अपने फ़ोन में ये वचन चलाया हुआ था। परमेश्वर के एक दास उसमें बोलते कि जब मैं बीमार था तब मैं yeshu mashih के पास आया और मेरी प्रार्थनाएं बहुत कम थी, और मैंने कहा yeshu मैं तो तेरे पास आ गया, मैं तो चंगा ही नहीं हो रहा, मैं तो संडे तेरे पास आता हूँ, मैं चंगा नहीं हो रहा। तो परमेश्वर ने बोला मेरे वचन को पढ़, मेरे वचन को खा। और जब वचन को वो व्यक्ति पढ़ने लगा, जो परमेश्वर के दास अपनी गवाही दे रहे थे, और वो व्यक्ति भी उस बात को सुन रहा था, तो उसने मुझसे ये क्वेश्चन किया कि ते दीदी आप Prophet Bajindar Singh Ministry में जाते हो तो आप क्या वचन पढ़ते हो? हमने बोला कि हमारे जो आत्मिक पिता हैं, जो हमारे Prophet Bajindar Singh जी हैं, वो एवरी संडे हमें वो खुराक देकर भेजते हैं जिसे खाकर हमें जीवित रहना है।
जिसे खाकर हमें अपने शारीरिक रूप में और आत्मिक जीवन में बढ़ना है। आज अगर आप परमेश्वर की हजूरी में आ रहे हैं, आप चंगे नहीं हो रहे हो, वचन को ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ना शुरू करें और वचन ही आपके सामने भविष्यवाणी लेकर आ जाएगा। आपको लगेगा पवित्र आत्मा मुझसे बात कर रहा है और मुझे बता रहा है कौन सा मार्ग मेरे लिए सही है, मेरी चंगाई के लिए क्या रास्ता परमेश्वर खोलने वाला है। इधर उधर देखने की बजाय परमेश्वर की हजूरी में जाएं। हालेलुया। तो वचन में लिखा कि जब तक हमारे साथ दूल्हा है तब तक हमें जो उसके साथ बराती हैं उन्हें उपवास नहीं करना। मरकुस की पुस्तक के अंदर ये वचन लिखा है कि एक बार लोग कहने लगे कि yeshu mashih तेरे चेले तेरे साथ रहते हैं, ये उपवास नहीं करते। yeshu ने कहा जब तक मैं इनके साथ हूँ, जब तक दूल्हा इनके साथ है, एक समय आएगा जब दूल्हा इनसे अलग हो जाएगा और उस समय ये उपवास रखेंगे। और ये समय हमारे लिए वही है कि बहुत जल्द हमारा दूल्हा हमें लेने के लिए आने वाला है। तो ये उपवास हमें इसीलिए रखने हैं कि हमारा दूल्हा जब आए तो हमें एक नेक दुल्हन, आत्मिक दुल्हन, सुंदर दुल्हन, शारीरिक और आत्मिक रूप में परमेश्वर हमें बनाए, ताकि जब दूल्हा लेने के लिए आए तो वो कहे कि सचमुच ये मेरी परफेक्ट ब्राइड है yeshu mashih के नाम में, और खूबसूरत ब्राइड है आत्मिक रूप में yeshu mashih के नाम में। इसीलिए अब हमें उपवास करने हैं, ज़्यादा से ज़्यादा परमेश्वर के उपवास करने हैं। शैतान हमारे शरीर में कमी डालेगा, प्रॉब्लम्स डालेगा, लेकिन जब आप परमेश्वर की तरफ देखेंगे, उपवास करेंगे, तो परमेश्वर ज़रूर आपके जीवन को बदलेगा, आपके जीवन में आशीषों को देगा yeshu mashih के नाम में।